प्यारे बच्चो कैसे हुआ बच्चो आज हम आपकी क्लास 50 की हिंदी का कारेपत्रक 40 करेंगे तो इससे पहले बच्चो अपने 39 वक्षिट को कम्प्लीट कर लिया है अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप उनको देखकर अपनी जो ये वर्क बुक की वक्षि है वो कम्प्लीट कर लिजिएगा ठीक है बच्चो तो आपको सबसे पहले पता ही अपना नेम लिखना है और डेट लिखनी है हमारा अधिगम शेत्र है बच्चो व्यवारिक व्याकरन तो बच्चो पिछली जो हमने 49 वक्षिट की है उसमें हमने व्याकरन में नए-ने है विशेवस्तु है वो है विशेवस्तु से समंदित मुहावरों का वाक्य में परियोग कर पाना तो बच्चो यहां पर हम क्या करेंगे मुहावरे सीखेंगे ठीक है बच्चो तो सबसे पहले हमारा कॉश्चन है अर्थ एवं मुहावरों का परस पर मिलान कीजिए तो हमें लाइन लगानी पड़ेगी फिलान करने के लिए तो सबसे पहले है बच्चो आंखों का तारा होना इस कार्थ होता है बच्चो बहुत प्यारा होना जो हमें बहुत अच्छा लगता है उसको कहते है आंखों का तारा ठिठोली करना कार्थ होता है बच्चो हंसी मजाग करना मूफ लाना क्या हता है बच्चो रूठ जाना गमन में चूर होना बहुत अधिक अभिमान करना है आग बवुला कार्थ होता है बच्चो बहुत गुस्से में आना और तूति बोलना अपनी बात चलाना इस तरह से आपको मिलान करना है आप चाहो तो अपनी नोटबूक में मुहावरा है उसका अर्थ बिल्कुल जो सही है वो सामने लिख सकते हो जैसे आंखो कातारा होना तो उसके सामने आप लिखोगे बहुत प्यारा होना ठीक है तो इस तरह से आप सही भी लिख सकते हो तो आपको जल्दी याद हो जाएंगे दूसरा पच्चो प्रशन है हमारा निमन लिखित में मुहावरा है तो बच्चो यहाँ पर चार दिये हुए हमें पहचानना है कौन सा मुहावरा है एक मुहावरा होगा बच्चो जो सही बाकी लकोक्तियां होंगी ठीक है तो अंदों में काना राजा बच्चो एक लकोक्ति है दूद का दूद पानी का पानी भी लकोक्ति है दूर के ढोल सुहावने भी लकोक्ति है तो बच्चो खै है जो वो वो मुहावरा है, घी के दिये जलाना, ठीक है? तो अगला प्रश्ण है बच्चो, निमन लिखित में मुहावरा नहीं है, उपर हमने मुहावरा ढूंडा था, नीचे बच्चो, एक ऐसा होगा, जो मुहावरा नहीं है, बाकी मुहावरे होंगे, ठीक है? तो एक लोकोक्ती होगी, तो बच्चो, जो पहला है कव, मुहावरा की खाना, ये लोकोक्ती है, ठीक है? यानि ये मुहावरा नहीं है, तो इसका आंसर होगा कव, बाकी तीन है, जो लोहा मानना, हवा से बाते करना, आम के आम, गुठलियों के दाम, तो ये बच्चो, तीन और जो कै है, मुह की खाना, वो लोकोक्ती है, तो इस तरह से बच्चो, आपको मुहावरे याद करने हैं, और लोकोक्तियों की भी पहचान करनी है, ठीक है बच्चो, तो आज अपने मुहावे सिखे हैं, आप इनको अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये एक झालस्डे